राधे राधे, हरे कृष्णा। आप सभी को होली की अग्रिम शुभकामनाएं। हमारे हिंदू धर्म में होली का खास महत्व है। होली से ठीक एक दिन पहले होलिका दहन होता है, जिसे छोटी होली के नाम से जाना जाता है। हर साल फाल्गुन मास की पूर्णिमा तिथि के दिन होलिका दहन किया जाता है। क्योंकि इस बार पूर्णिमा की तिथि दो दिन रहने वाली है, तो ऐसे में लोगों के मन में इस बार होलिका दहन की तिथि को लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है। तो आइए आपको बताते हैं कि होलिका दहन किस तिथि में करना ज़्यादा शुभ रहेगा। हिंदू धर्म में भद्रा काल में कोई भी पूजा या शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं और होलिका दहन के समय भद्रा का बहुत ज़्यादा विचार किया जाता है। शास्त्रों के अनुसार होलिका दहन भद्रा रहित पूर्णिमा की रात में ही करना चाहिए। होलिका दहन करने के लिए सबसे शुभ समय जो होता है वो प्रदोष काल का होता है। इसलिए इस बार होलिका दहन 7 मार्च को मनाया जाएगा, जबकि भद्रा काल का जो साया है वो 6 मार्च को शाम चार बजकर अड़तालीस मिनट से शुरू होगा और 7 मार्च को सुबह पाँच बजकर चौदह मिनट पर समाप्त हो जाएगा। इसलिए जो लोग भी ऐसा सोचते हैं कि 6 मार्च को होलिका दहन करना चाहिए, तो उन्हें इस दिन होलिका दहन करने से बचना चाहिए, क्योंकि शाम के समय ही होलिका दहन किया जाता है और उस समय भद्रा काल का समय होगा। होलिका दहन क्यों किया जाता है, इसके बारे में जो पुराणों में कथा प्रचलित है उसके अनुसार भगवान विष्णु के परम भक्त प्रहलाद को आग में जलाकर मार डालने के लिए उसके पिता हिरण्यकश्यप ने अपनी बहन होलिका को तैयार किया। होलिका के पास एक ऐसा कपड़ा था जो चादर के रूप में था, जिसे ओढ़ लेने से उस पर आग का कोई प्रभाव नहीं होता था। इसलिए अपनी भाई की आज्ञा अनुसार प्रहलाद को मारने के लिए वो नन्हे से प्रहलाद को अपनी गोद में लेकर जलती हुई अग्नि में बैठ गई और भक्त प्रहलाद तो भगवान विष्णु की कृपा से बच गए, लेकिन होलिका उस आग में जलकर मर गई। इस वजह से हर साल होलिका दहन किया जाता है और अगले दिन रंग वाली होली मनाई जाती है। होली बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक के रूप में मनाया जाता है। साल 2023 में 7 मार्च मंगलवार के दिन होलिका दहन किया जाएगा और 8 मार्च बुधवार को रंग वाली होली खेली जाएगी। पूर्णिमा तिथि प्रारंभ होगी 6 मार्च सोमवार की शाम चार बजकर अठारह मिनट से, जिसकी समाप्ति 7 मार्च मंगलवार की शाम छह बजकर दस मिनट पर हो जाएगी। होलिका दहन का शुभ मुहूर्त रहेगा 7 मार्च मंगलवार की शाम छह बजकर उनतीस मिनट से लेकर रात आठ बजकर बावन मिनट तक। और इस बार होलिका दहन के समय भद्रा काल का साया भी नहीं रहेगा, क्योंकि इस बार भद्रा सुबह ही समाप्त हो जाएगी। भद्रा काल प्रारंभ होगा 6 मार्च सोमवार की शाम चार बजकर अड़तालीस मिनट से, जो कि 7 मार्च मंगलवार की सुबह पाँच बजकर चौदह मिनट पर समाप्त हो जाएगा। होली से ठीक 8 दिन पहले होलाष्टक लग जाते हैं, जिस समय कोई भी शुभ कार्य करने से बचना चाहिए। इस बार 27 फरवरी सोमवार से लेकर 7 मार्च मंगलवार तक होलाष्टक रहने वाले हैं और मान्यताओं के अनुसार होलाष्टक के दिनों में किसी भी तरह का कोई भी शुभ कार्य करने से बचना चाहिए।
बात करते हैं होलिका दहन के दिन क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहली बात जिसका ध्यान आपको रखना है कि होलिका दहन के दिन किसी को भी आप धन उधार ना दें, क्योंकि ये शुभ नहीं माना जाता है। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको धन संबंधी बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। होलिका दहन की शाम को या पूजा करते समय, होलिका दहन करते समय जो भी कन्याएं हैं, महिलाएं हैं, उन्हें अपने बालों को खुला नहीं छोड़ना चाहिए। होलिका दहन के समय आपके बाल बंधे होने चाहिए और सिर ढककर ही आपको होलिका की पूजा करके फिर होलिका दहन करना चाहिए। होलिका दहन की रात को अगर आपको सड़क पर कोई भी वस्तु मिल जाती है तो उसे उठाना नहीं चाहिए और ना ही उसको छूना चाहिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है होलिका दहन की रात को बहुत से लोग टोटके करते हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो अशुभ प्रभाव आपको दे सकती हैं। नवविवाहिता को होलिका दहन की अग्नि को जलते हुए नहीं देखना चाहिए, इसे अशुभ माना जाता है। कहते हैं यदि ऐसा होता है तो इससे दाम्पत्य जीवन में बहुत सारी परेशानियां आ सकती हैं। होलिका दहन करने के बाद एक काम आप जरूर करें, उत्तर दिशा की तरफ घी का या फिर तिल के तेल का एक दीपक जलाकर जरूर रखें। चाहे आप अपने घर के मुख्य द्वार पर उत्तर दिशा की तरफ दीपक का मुंह होना चाहिए वहां रख सकते हैं, नहीं तो घर की छत पर भी आप रख सकते हैं। मान्यता है ऐसा करने से घर में सुख और शांति आती है और हर प्रकार की जो भी नकारात्मकता है वो दूर हो जाती है। होलिका की राख का तिलक घर परिवार के सभी सदस्यों को लगाना चाहिए। ऐसा करने से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। यदि किसी को किसी भी तरह की कोई बीमारी है तो उसमें कमी आती है और वो बीमारी दूर भी हो सकती है। ये थी आज की वीडियो। अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।